तो कुश्चन में क्या गीवन था दुबारा एक बार रीड कर देते हैं कहता है बिहारी लिमेटेड एक कमपनी है पचास हजार एट पॉरसेंट रिडीमेबल प्रफरेंच येर है और हर कोई आज कल रिडीमेबल प्रफरेंच येर ही होता है 10 रुपे का एक है तो इसका मतलब सर देखा जाएना तो टोटल प्रफरेंच शेयर होल्डर को जो पेमिंट करना है न वो करना है हमें 5 लाक रुपे है न वो कितना करना है हमें 5 लाक रुपे करना है और बोला उसके उपर हम प्रीमियम भी देंगे 10 परसेंट तो प्लस अगर म हमें 5,50,000 रुपे की पेमिंट करनी हैं। इसके बाद, आगे कहता है, Make the following issue for the purpose of redemption. इस redemption को परकरिया को करने के लिए हमने कुछ सोचा है। सोचना तो पड़ेगा भाई। क्या क्या सोचा है। पहली बात मैंने यहाँ पर सोची है कि हम एक काम करते हैं सर। 30,000 equity issue कर देते हैं 10 वाला। यानि सर 3,000,000 का इंतजाम हो गया equity का। और साधारन equity नहीं, इसके पर security premium लगाएंगे। जो कि कितना security premium होगा 30,000 रुपे। आगे कहता है 4,000 debenture भी issue किया है, ओके इसने 4,000 debenture भी issue कर दिया, 100 रुपे का, 4,000,000 का यहाँ से इसने पैसा ही खटा किया। और इसके बाद security premium इसके भी भी 5% है, तो इसका मतलब सर 20,000 security premium है, इसके उपर 20,000 security premium है। अभी मैं doubt देख रहा हूँ बच्चों का, बस मैं सभी का reply कर दूँगा सर, cash flow में, holding cash flow और amalgamation करवाया है। मैंने अभी क्या करवाया है सिनेहा, मैं उस chapter का नाम बता देता हूँ, मैंने सिर्फ और सिर्फ share capital करवाया है, और share capital के बाद दूसरा chapter start किया है। इसके अलाबा जो आपके college में internal होने वाले हैं, जिनके वो पुरानी वीडियो में से देख के कर सकते हैं, और सारी वीडियो देखने की जुरत नहीं है, जो chapter है वो tentative idea ले लीजिए। तो जब मैं cash flow करवाऊंगा, तब आपके सारे doubts clear हो जाएंगे, क्योंकि इस पर cash flow थोड़ा अलग तरीके से भी करवाऊंगा मैं, क्योंकि पहले simple simple question पूछे जाते थे, अब question पूछने का क्या हो गया है, trend change हो गया, तो हम सब चीजों को ध्यान में रखेंगे, चली आगे च general reserve company के पास पहले सा general reserve, 4 लाग का पास necessary general entry, सबसे पहले बता दीजिये मुझे, कौन बताएगा मुझे, कि मैंने कितना CRR create करना है, कितना CRR create करना है, सवाल में होता क्या है जर्नली, कि सर आपको जो preference share holder को पैसा कितना देना है, उसका face value पता करिए, तो सर preference share holder को पैसा देना ह 5 लाग रुपए, तो कायदे से देखा जाए, तो इस 5 लाग रुपए का payment करने के दो भी है, या तो मैं fresh equity share issue कर दूँ, और सर यहाँ पे ध्यान देना सिर्फ fresh equity share है, इसमें debenture count नहीं होगा, कुछ बच्चे अगर debenture count कर लेंगा, examiner confuse करने के लिए देगा, क्योंकि debenture से हमारा share capital का impact थोड़ी ना आता है, वो तो हमारा other liability का part होता है, तो सर यहाँ पे equity share अगर देखा जाए, तो मैंने 3 लाग का कर लिया है, तो बाकी का हमें कहां से इंतजाम करना होगा, CRR, यानि CRR कितने का बनाना होगा, 2 लाग का, बड़ी सीधी सी बात है, CRR बनाना पड़ लाख रुपए का, अभी शेक का no voice, नहीं voice तो आ रही है, MD, sir, कल की class, sir, कल की class समझने, CRR है हमारा capital rhythm से, देखे, जो बच्चे नए है, मैं थोड़े word को explain करूँ है, और जो बच्चे last class को miss करके आ हैं, वो पिछली class को देखना ज़रूरी है, क्योंकि एक घंटे की class में 5 मिनिट में चलो, मैं समझा भी देता हूं आपको, कि CRR ये होता है, ये होता है, तो आपका base खराब हो जाएगा उसमें, क्योंकि आप 5 मिनिट में समझोगे, आपको लगेगा, sir, ने समझाया, सब कुछ ठीक समझाया, प्रॉपर समझाया, और आ यानि मैं मोटी मोटी बात करूँ, तो हमारे पास 5 लाख रुपए का इंतजाम करना था, जिसमें से 3 लाख equity share से इंतजाम हो गया, और 2 लाख रुपए CRR से हो गया, ठीक है, अब simple simple हम entry करते जाएंगे, और उसी के साथ साथ सब कुछ होता जाएगा, और कोई दिक्कत वाल इसको इधर कर देते हैं, इसको भी थोड़ा छोटा कर देते हैं, हाला कि balance sheet बनाना नहीं है क्योंकि कुछ जानकारी है नहीं, भाई अभी hand raise का किसी का doubt नहीं लेंगे, repeat कहां से करें, अभी रुख जाईए, MD Sunover, पुरानी class देखिए जिनको दिक्कत है अभी, अभी इस class में मैं पूरे class में ये वाली चीज़ ये topic, बिलकु लकास जना रिजब से ले सकते हैं, चलिए इसको यहाँ सेट करते हैं, छीक है, अब जनरल एंट्री में तयारी, मैंने क्या कहा था, सबसे पहले आपने बनाना है, जो जो काम हुआ है, fresh issue किया है, तो पहली एंट्री, first entry क्या करेंगे, बताओ fresh issue में, share application, sorry, bank account, bank में पैसा आएगा न, पहली एंट्री करेंगे हम, bank account, debit, to share application, अब बताइए कितना आएगा, सर कितना आएगा, आपका 3,000,000 और 30,000 रुपए का premium भी होगा, तो total 3,000 जिसको समझ में नया है, पूछ लीजिएगा, इसके बाद आएगा हमारा share application, two equity share capital और two security premium, यह आगया 3,000,000 और यहां 3,000,000 और यहां 30,000, यहां 33,000 आएगा, यहां पे आएगा 33,000, है न, तीन लाग 33,000, अब आगे बोलता है सर डिवेंचर भी इशू करा, कोई बात नहीं कर दो डिवेंचर इशू, तो bank account debit, bank account debit, two debenture application, सर कितने debenture हैं, सर 100 रुपए का एक debenture, into में 4,000, और plus security premium, तो security premium पांच रुपए का है, तो मैं 100 की जगह इसको लिख देता हूँ 105, 100 की जगह लिख देता हूँ 105, तो कितने हो जाएंगे, 4,020,000 होगा, 4,020,000, और यह भी होगा 4,020,000, debenture application, to कितने percent debenture, 10 percent debenture, अब ध्यान रखिएगा, जब हम पहली, यहाँ भी 10 percent लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे लगाना या ना लगाना आपके इच्छा, लेकिन जैसे share capital लिखते हैं ने, तो debenture credit करना होता है, तो 100 percent percentage लगाना ही लगाना होगा, टू debenture application, बाकि debenture वाले chapter हमारा आगे है, यहाँ आएगा 4 लाग, और टू आजाएगा हमारा क्या, security premium, कितने आगे सर, 20 अजा, अब हम क्या करेंगे सर, CRR create कर लेंगे, हमारे पास GR में पहले से पैसा पढ़ा हुआ है, तो general reserve to CRR, to CRR, general reserve to CRR, कितने चाहिए, 2 लाग रुपए, यहाँ तक में किसी बच्चे को doubt है तो पूछिए, फिर मैं due और paid और right offer खतम करेंगे इसको, यहाँ तक में किसी बच्चे को doubt है तो पूछिए, CRR दुबारा बताना है, देखो CRR का क्या है, मैं दुबारा लिख देता हूँ CRR, देखो हमें redemption के लिए जो total face value का पैसा चाहिए, face value का पैसा चाहिए न वो total चाहिए 5 लाग रुपए, कैसे आया सर 5 लाग, 50,000 और इंटू में 10, जिस 5 लाग रुपए में से, हमने कुछ fresh issue equity share कर दिये हैं, that is आपका 3 लाग रुपए, तो और जो आपको capital maintain करना है, उसको आप maintain कर लोगे balance amount से, जिसको बोलते है capital redemption reserve, सर capital redemption reserve क्या होता है, general reserve से पैसे निकाल के इसमें डाल लेना, तो वो कितना maintain किया है, हमने 2 लाग रुपए, तो अगर general reserve से पैसे निकाल के हम डालेंगे, तो general reserve हो जाएगा debit, और 2 में आजाएगा CRR, CRR होता है capital redemption reserve, चलिए, इसके बाद हम आगे चलते हैं सर, due paid जो भी entry बनती है, इसको भी यहाँ से उठा के ले जाते हैं, यहाँ general entry कर लेंगे, चलिए, अब due कर लेते हैं, अब debenture holder को बुला लेते हैं, sorry, preferent share holder को बोल देते हैं, भई यह अपने payment को ले जाएए, payment आ गई है, उसको बुलाएंगे तो हम क्या करेंगे, कितने percent preferent share था, 8 percent, preferent share capital account, आपको exam में पूरे पूरे शब्द लिखने हैं, मेरे लिए नुकसान security premium debit, 10 percent है, तो that is 50,000, और two preferent share holder, preferent share holder को कितना payment देंगे, 5,5,000,000 रुपे, इसके बाद preferent share holder को payment कर दो सर, preferent share holder account debit to, debit to bank, कर दो payment, कितना payment करोगे, पूरे कर दो 5,5,000,000, कोई hold नहीं करना, तो सर, पांच लाग, 50,000, अब आगे security premium को write off भी करना है, तो security premium आपका जो balance sheet में, या new, मतलब balance sheet के अंदर जाने वाला था वो, और two security premium, सर, जो two में security premium है, on redemption वाला है, तो security premium कितना जाएगा सर, 50, क्या हमारे पास security premium में वाक्य में 50 है, तो जी हाँ, 30,000 देखों यहाँ पे है, और 20,000 यहाँ पे है, तो पचास अजार था, तो इसी 50,000 को debit करके two premium करके खतम कर दिया, देखिए कोई doubt, फिर हम balance sheet पे आएंगे, बताइए कोई doubt, फिर balance sheet पे आते हैं, सर, SP, बहुत बच्चों को दिक्कत है security premium में, चलिए इसको समझाई देते हैं, देखिए, सपोज करिए यह balance sheet है, और balance sheet में general reserve इधर होता है, मान लो 2 लाग, general reserve के बाद आपका होता है क्या यहाँ पे, security premium भी होता है, मान लेते हैं 1 लाग, यह security premium कहां से आया, यह security premium आया, जब हमने share को, या debenture को, जब हमने कभी भी पहले issue किया होगा, अब यह कभी issue किया होगा, इसमें हम नहीं जा सकते, तो जब यह security premium का पैसा लिया था, तो section हमारा, section 52, subsection 2 activate हो गया था, और इस section ने हमें क्या समझाए, कि भाई, उसका use आप मत करना, वहाँ पे बताया था, आपको use करना है कुछ specific जगह पे, जिसमें से एक जगह लिखा हुआ था, payable, security premium payment, अगर security premium का payment करना हो, on redemption, of preference share capital, तो आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, यह कौन कहता है सर, यह section कहता है, यह law कहता है, तो अब मुझे पता है कि मैं इस वाले पैसे को, इधर उधर कहीं use ही नहीं कर सकता, तो अब मुझे क्या redemption पे, security premium करना है, तो जब हम यह वाली entry करते हैं, जैसे अभी हमने किया था, 8% preference share capital, 8% preference share capital, और क्या किया था सर, हमने 8% preference share capital के आगे, security premium, तो यह वाला है कि 50,000 रुपे आप लोटा रहे हो, और 5,000 पांच लाख लोटा रहे हो, तो तो टोटल 5,50,000 रुपे आप दे दोगे preference share holder को, तो सर यह वाला जो premium है ना अभ्ध्यान दीजिए, यह premium अभी नए वाला है, new premium है, यह सर new premium, एकदम new premium है, और यह वाला premium मुझे देना है सर, देना है यह premium, किसको देना है, preference share holder को देना है, और यह वाला जो premium हमने लिया है, लिया है, तो इसका इस्तमाल कर सकते हैं, मेरे pocket में कितना premium है, कौन बताएगा मेरे पास कितना premium है, तो जवाब है सर, मेरे pocket के अंदर जो premium है, वो है, लाक रुपिया, एक लाक रुपिया, मेरे pocket में कितना premium है, अब कौन बताएगा के मुझे premium कितना देना है कौन बताएगा मुझे premium देना कितना है तो जवाब है सर मुझे जो premium देना है ना वो देना सिर्फ मातर 50,000 है तो मैं क्या करूँगा अपने balance sheet में से premium को निकालूँगा तो मेरे जब balance sheet कौन सा side होता है सर यह liability side होता है account debit अब यह कौन से वाला premium है तो मैं bracket में लिख देता हूँ balance sheet वाला पहले यह समझे है debit हो गया अब इस premium को payment करूँगा तो यह खतम हो जाएगा तो इस वाले premium को कर दूँगा to security premium यह कौन सा है जो redemption वाला है और कितने रुपे होगे सिर्फ 50,000 रुपे मात्र इसलिए हमने क्या करा पीछे एक entry कर दिया क्या entry करा security premium to security premium हमने क्या entry करा security premium to security premium क्या समझ में आई आपको बात अभी भी किसी का doubt है तो पूछ सकते हो है किसी का doubt अभी भी क्योंकि काफी बच्चे पूछते हैं अभी भी यह तो पूछ लीजिए जब तक मैं premium का concept clear नहीं कर देता मैं आगे नहीं जाऊंगा